So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader So guys, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और guys, अगर अभी तक आपने मेरे टेलिग्राम चैनल स्टॉक मार्केट इनको भी जोईन नहीं किया है तो प्लीज इसे भी जोईन कर देना है इसके लिंक आपको नहीं चैनल डिस्क्रिप्शन दो अभी जाएगे तो guys, करते हैं वीडियो को continue और इस वीडियो में बात होंगी Gale India Limited की So guys, Gale India Limited अगर देखें तो एक बहतरी शेयर है Company की ओर से announcement भी किया गया है एक तगड़े, डिविडेंट का और एक डिविडेंट आपको 21 तारीक के पहले मिल जाएगा यानि 21 तारीक इसकी X डिविडेंट डेट है guys, तो 21 तारीक के पहले भाई करते हो तो आपको मिलेगा और वही अगर देखें तो स्टॉक में गिरावट हमें देखने का बल रही है कुछ trading seasons है वही अगर देखें तो हम expect कर रहे थे कि डिविडेंट के गारण स्टॉक में एक अच्छा तगड़ा momentum आए बट वेसा हमें देखने को नहीं मिला स्टॉक में यहाँ पर आप देखो तो continue गिरावट हमें नजर आ रही है स्टॉक में आज भी अगर दिखा जाए तो 80 बेसे यह शेयर गिर चुका है 0.73% के बेसिस पर गिरावट रही है बट गाइस वही अगर कहूं तो कही ना कही market भी डाउन है जस वज़े से शेयर गिर रहा है बट गाइस यहाँ पर शेयर होल्डर्स को आज एक जटका लग गया है तो कौन सा हूँ कौन सी वो ऐसी चीज़ है जिसके वज़े से शेयर होल्डर्स को यहाँ पर नुकसाँ जिलना पड़ सकता है तो अगे बताने वाला तो stock ने closing कहा दी उससे बिले वो देख लेते हैं तो 109.20 रूपिस के around closing दिये और एक news आर ये इस share में यहाँ पर आप देखो गैस तो NCLT approves Gail's रूपीस 2079 करोर resolution plan for JBF petrochemicals तो गैस यहाँ पर अगर देखे कर resolution plan था Gail का JBF petrochemicals के लिए और A था NCLT के अंदर A चीज चल रही थी इसके अंदर यहाँ पर approval के लिए काफी ज़्यदा मशक्कत देशे करने पड़ी और finally इन्होंने approval दी दिया लगबग A है 2089 करोर का resolution plan तो गैस एक अच्छी news यहाँ पर आ रही है और यहाँ पर अगर देखें So guys पिछले एक साल से अगर दीखें तो यह इसके अंदर था NCLT के अंदर और यहाँ पर अगर देखें तो काफी ज़्यादा प्रोसेस होती है इसके लिए लगबग एक साल लग गया है और फाइनली यहाँ पर NCLT के और से अपरोल दे दिया गया है तो एक अच्छी पॉजिरिव चीज यहाँ पर गेल के लिए नजर आ रही है वही बड़े आगे तो आज वॉल्यूम बेस स्टॉक में अच्छा देखने का हमें मिला है एक करोड के अराउंड की डिलिवरिस स्टॉक में आज उठाएगी है अब देख सकते है गाई सेवन करोड के अराउंड की डिलिवरिस गेल इंडिया लिमिटेड में उठाएगी है एस्टरेडे की बात करूँ तो दो करोड के अराउंड की और 9% लोग यहाँ पर hold करने के लिए गह रहा है टोटल अगर देखे गाइस तो कही न कही इसे share में 82% लोग आपको positive नजर यहाँ पर आने वाल है 82% लोग यहाँ पर positive नजर आ रहा है तो एक चीज हमें देखने को मिल रही है और 18% लोग यहाँ पर stock में sell करने के लिए गह रहा है डिविडेंट की बात करें तो बिलकुल यहाँ पर डिविडेंट 4 उपे पर equity share का मिलने वाला है interim dividend है dividend के type की बात करू तो 21 March 2023 से पहले बाई करते हो तो बिलकुल आपको dividend का benefit होने वाला है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है तो यहाँ पर बिलकुल dividend भी मिलेगा बट वही अगर देखें तो stock डाउन जा रहा है और shareholders के लिए एक काफी बुरी ख़बर है तो यहाँ पर आप देखो कि guys तो कल हमने कुछ patterns आपके साथ discuss किये था इन patterns पर मैंने कहा था कि एगर breakout मिलता है तो stock में अच्छा momentum हमें नजर आ सकता है वो हमें देखने को आज मिला भी stock में कल हमने इस pattern को discuss किया था यहाँ पर एक चीज़ मिले गई थी कि stock में इस particular range से एक support है और इसी support को लेके कल इसने पूरा दिन इसी support पे गुजा रहा है उसके बाद stock में rejections भी हमें देखने को मिले था तो यहाँ पर हमने clearly के दिया था कि एक falling wage टाइप pattern यहाँ पर create हो रहा है तो आप buy cure जा सकते हो और यहाँ पर आप देखो तो morning में Indian market भी हमें positive नजर आया Indian market भी gap up कुला बट उसके बाद stock market यहाँ पर जो Indian market है उसमें तगड़ी गिरावठ हमें देखने को भी ली क्योंकि जो यहाँ पर अब देखो गैस जो US का futures है वो भी down थै और कहीं न कहीं European market भी down था और यहाँ पर अगर देखे तो और all global market में काफी तगड़ा यहाँ पर अगर देखे तो inflation को लेकर काफी कुछ rumors चल रहे है न्यूस चल रहे है जिस वज़े से यहाँ पर market totally down तो उसी की वज़े से morning भी gap up तो खुला बट उसके बाद suddenly एक fall यहाँ पर हमें देखने को मिला और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस fall को इसने continue यहाँ पर किया यहाँ पर हला कि इसने sideways consolidate करने की पूरी कोशिश की पर यहाँ से यहाँ पर भी इससे breakdown देखने को मिला यहाँ पर यहाँ पर इस trade line को break कर चुका है यहाँ पर कोई bad news नहीं है bad news है यहाँ पर हमें लगता है एक जटका क्योंकि इस stock में जो important level था जहाँ से stock sustain करके काफी उपर के level इसने achieve किये उसी range को इसने आज break कर दिया है यहाँ पर आप देखो पहले 106 रुपे से इसने support लिया था सीधा 112 से 113 रुपे तक कि इसने high लगाया फिर stock नीचे आया 108 रुपे के level पर इसने support लिया फिर 112 रुपे के around के high लगाया फिर यहाँ पर 110 रुपे के around इसी range पर support लेता हुआ नजराया तो यहाँ पर कही न कही हमें मिल गया था एक ascendal टाइप triangle जिसे bullish triangle भी कहा जाता है और आज हम ace share में positive थे कि हमें 112 के level को break होता हुआ अगर इनजर आता है तो यहाँ से काफी बड़े momentum नजर आ सकते हैं बड़ यहाँ पर ace ने straight line को break कर दिया है और यहाँ से आ रहा है एक fall तो guys बिलकुल यहाँ से fall create हो सकता है और guys अगर आप technicals नहीं करना चाते है तो telegram चल को join कर देना link description में तो यहाँ पर बिलकुल एक fall create इसने कर दिया है और खलके यहाँ पर अगर देखे guys तो कई सारी candles असके नीचे sustain कर रही है तो नीचे के targets क्या होगे तो 108 रुपे के around एक support level है या तो यहाँ पर support लेगा या फिर सीधा 106 से 105 रुपे के around यह आने की पूरी कोशिश करेगा क्योंकि यहाँ पर आप देखो guys तो कहीं न कहीं खलका सा gap up यहाँ पर हुआ था उसके बाद stock ने continue एक तगड़ी rally उपर की और बताई थी और उसके बाद उपर ही trade कर रहा है तो इन levels के around यह आ सकता है तो इन चीजों का ध्यान रखना है और वही एकर देखे एक level भी एकर break हुआ तो यह सीधा नीचे आएगा 102-101 रुपे के around तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना है तो guys एक बड़ी बुरी खबर है shareholders के लिए और वही बड़े आगे यहाँ पर आप देख सकते हो guys एक gap अभी भी pending है यहाँ पर 102-103 रुपे के around का यह gap pending है तो इसे भी feel करने नीचे की और आ सकता है तो बड़े टाइम फ्रेम पर देखे तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर एक symmetrical टाइप pattern create आ स्वारी falling इस टाइप pattern create हुथा breakout के बाद एक rising इस टाइप channel यहाँ पर create हुआ और एक चीज हमने पहले भी कहे दी थी कि यह level एक important rejection level है यहाँ से stock एक rejection ले सकता है तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है और वही हमें देखने को मिला stock ने एक strong rejection लिया और यहाँ से एक गिरावट की और आ रहा है तो guys बिल्कुल इस range को break होने का आपको wait करना पड़ेगा अगर आपको उपर की rally अगर देखनी है तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो कर अच्छा लगा हो वीडियो को like कर दिना चैनल को subscribe कर दिना और कोई भी share में investment करने से बढ़े शेर्स का analysis कर दिना और अगर अभी तक telegram channel को join नहीं किया है तो बिल्कुल आप हमारे telegram channel stock marketing को join कर सकतो तो इसकी link आपको नीचे description में मिल जाएगी thank you